Hello students, so once again welcome to Zenith Academy online class. Hope you all are doing well. विद्यार्थीगण, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं environmental movement in India part two. Part one का वीडियो हम लोग ऑलरेडी पोस्ट कर दिए हैं यूट्यूब चैनल पे, तो वहाँ से जाकर के आप डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं और मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मेंशन कर दूंगा, तो वहाँ से आप इजीली एक्सेस कर सकते हो वीडियो को। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। आज का क्लास का थॉट्स ऑफ द डे है climate justice is a social justice, यानी जलवायु न्याय ही एक सामाजिक न्याय है। मेरे प्रिय विद्यार्थीगण, लास्ट वीडियो में हम लोगों ने चिपको मूवमेंट देखे थे और साइलेंट वैली मूवमेंट के बारे में पढ़े थे। इस वीडियो में आज का मुख्य एजेंडा होने वाला है jungle bachao आंदोलन, appiko movement, narmada bachao आंदोलन और आखिर में पढ़ने वाले हैं save aarey आंदोलन के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो jungle bachao आंदोलन के साथ। इसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं jungle bachao आंदोलन के बारे में, ठीक है। साल उन्नीस सौ बिरासी में आंदोलन का शुरुआत हुआ। जगह था बिहार के सिंघम डिस्ट्रिक्ट में और आज का झारखंड राज्य में। जो लीडर्स शामिल थे इस आंदोलन में वो थे tribals people of Singham district, okay. और उनका जो मुख्य एम था या लक्ष्य था वो था to protect the sal forest in that region. तो यह आंदोलन बड़े स्तर पे हुआ था बिहार राज्य, बिहार राज्य में, जो कि अभी झारखंड राज्य है। यह आंदोलन बेसिकली ट्राइबल्स पीपल जो जंगल में रहते थे वहाँ के लोग, उन्होंने ये आंदोलन चालू किया था और ये आंदोलन बहुत बड़ा हुआ और इसमें इनका यही लक्ष्य था कि जंगल को बचाना है। वहाँ जो फॉरेस्ट कट रहे थे और उनका ट्रीज कट रहे थे तो उनको ये बचाना था। उसके लिए इन लोग, ये सब पीपल जो आदिवासी पीपल थे वहाँ के, ट्राइबल्स पीपल थे, तो एक साथ आए, एकजुट हुए और इन लोग ने एक आंदोलन चालू किया और उसका नाम दिया गया jungle bachao आंदोलन। और जो साल था उन्नीस सौ बिरासी का साल था और जगह थी सिंघम डिस्ट्रिक्ट। तो ये आप बच्चे लोग नोट डाउन कर लीजिए ताकि इजी होगा आप लोग को फ्यूचर में ये काम आएगा, ठीक है। तो as a general, general knowledge या UPSC स्टूडेंट्स को भी ये सब क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो एक, एक, एक अच्छा है कि आप लोग नोट डाउन कर लेंगे तो ठीक है। इसमें हम लोग पढ़ेंगे jungle bachao आंदोलन के बैकग्राउंड्स के बारे में। उन्नीस सौ अस्सी के शुरुआती दिनों में government of India, government of India एक प्रपोज्ड प्रोजेक्ट, एक प्रोजेक्ट प्रपोज किया था कि बिहार राज्य के सांगवान डिस्ट्रिक्ट में जो साल फॉरेस्ट है उस जगह पे हम लोग साल को कटाई करेंगे और उसके जगह पे सांगवान या टीक ट्री का प्लांटेशन किया जाएगा। तो ये प्रपोजल या प्रपोज प्रोजेक्ट के बारे में वहाँ के रहने वाले आदिवासी समाज को या ट्राइबल्स पीपल को पता चला, तो उन लोगों ने 1980 से ही आंदोलन करना शुरू कर दिया था और वो आंदोलन चलता रहा। उन्नीस सौ बिरासी में वो मुख्य आंदोलन भारत का बन गया, ठीक है। तो आप इधर देख सकते, इधर पढ़ भी सकते हैं आप, द jungle bachao आंदोलन took shape in the year of 1980s। Okay, when the government propose to replace, वहाँ क्या कर रहे थे, government replace the natural sal forest of Singhbhum district in Bihar with commercial teak plantation, ठीक है। ये टीक प्लांटेशन वहाँ करना था गवर्नमेंट का। बेसिकली ट्री, टीक ट्री है या सागवान के झाड़ है, वो फर्नीचर्स बनाने में बहुत काम आता है। तो गवर्नमेंट का यही थॉट प्रोसेस था कि वहाँ हम लोग टीक ट्री लगाएँगे और उससे ज़्यादा हम लोग मुनाफा कमाएँगे, ठीक है। तो the movement spread to nearby states, वहाँ बिहार राज्य के अगल-बगल राज्य को भी ये चीज़ के बारे में पता चला, वहाँ भी ये चीज़, ये मुद्दे को हाईलाइट किया गया, ठीक है। Nearby highlighted the gaps between the forest department aims and the people wishes. तो जो वहाँ की पीपल का विश था कि हमें ये झाड़ को काटना नहीं है, साल ट्री को काटना नहीं है, वो वैसे ही रहने दे, और ये जो टीक प्रोजेक्ट उन लोग लेकर आए, गवर्नमेंट लेकर आई है, उसे वापस लिया जाए, ठीक है। तो ये मुख्य बैकग्राउंड था jungle bachao आंदोलन का। हम लोगों ने अब तक चिपको मूवमेंट के बारे में पढ़े, साइलेंट वैली मूवमेंट के बारे में पढ़े और jungle bachao आंदोलन के बारे में पढ़े। अब हम पढ़ने वाले हैं appiko movement के बारे में, जो शुरुआत हुआ 1983 में। जगह था Uttara Kannada of Shimoga district of Karnataka state. Okay, this is important point, you can note down it. Okay, तो ये है कन्नड़ा राज्य, जगह था शिमोगा डिस्ट्रिक्ट का। इस मैप में या नक्शे में देख सकते हैं शमो, शिमोगा जिला, ठीक है। इनके जो मुख्य नेता थे वो थे Pandurang Hegde, help the launch of movement in the year of 1983। Okay, तो ये भी आप नोट डाउन कर लीजिए बच्चेगण। और जो इनका मुख्य लक्ष्य था वो था against the felling and the commercialisation of natural forest and the ruin ancient livelihood. तो उनका जो मुख्य लक्ष्य था वो था वहाँ जो झाड़ की कटाई हो रही थी या फेलिंग्स हो रही थी, ताकि वो बिजनेस पर्पस को यूज़ हो जाए वहाँ के नेचुरल रिसोर्सेज, नेचुरल फॉरेस्ट के बारे में, और इसके वजह से वहाँ के जो एंशिएंट लाइवलीहुड थे वो प्रभावित हो रहे थे। तो ये उनका मुख्य, अ, लक्ष्य था, ठीक है।
इसमें देखेंगे हम लोग backgrounds of Appiko appiko movement के बारे में, ठीक है। तो कर्नाटका का उत्तर कन्नड़ा जो कि पश्चिमी तट की ओर है और वो जिला है Shimoga district, okay, Shimoga district of Karnataka, ठीक है। ये जो डिस्ट्रिक्ट है वो rich forest, okay, rich forest है और इस डिस्ट्रिक्ट को हम लोग फॉरेस्ट डिस्ट्रिक्ट भी बोलते हैं, ठीक है। तो इस डिस्ट्रिक्ट शिमोगा डिस्ट्रिक्ट में उधर कैश क्रॉप, कैश क्रॉप की खेती होती है। बेसिकली उधर black pepper, black pepper and cardamom खेती की जाती है या काली मिर्च और इलायची की खेती की जाती है। तो इस वजह से जो पहले अंग्रेज शासन था उस टाइम इस फॉरेस्ट को बहुत लूटा गया। वहाँ से बहुत सारे ब्लैक पेपर्स, कार्डमम, ये सब का बहुत ही अंग्रेजी लोगों ने फ़ायदा बनाया। उस टाइम जो फॉरेस्ट पॉलिसी थी वो बहुत ही गलत थी। तो क्या हुआ, आज़ादी के बाद वही फॉरेस्ट पॉलिसी पूरे देश में इम्प्लीमेंट हुआ था। तो उस पॉलिसी के तहत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और वहाँ जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट थे वो भी क्या कर रहे थे, वो भी इन लोग वो पॉलिसी का यूज़ करके वहाँ जंगल का हनन किया जा रहा था, ठीक है। बुरी तरह से वहाँ से जंगल को लूटा जा रहा था, वहाँ के झाड़ काट दिए जा रहे थे। तो ये सब चीज़ जो वहाँ के लोकल लीडर्स थे या लोकल लोग थे, वहाँ के सिटीजन्स थे, तो इन लोग को पता चला कि इस तरह से गलत काम वहाँ शिमोगा डिस्ट्रिक्ट के जो जंगल है उधर किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ के जो भी लकड़ी काटते थे इन लोग और टीक ट्री और जो भी उधर के ट्रीज थे वो बाहर बेचा जाता था। जैसे मुंबई ट्रांसपोर्ट किया जाता था वहाँ के ट्री कटिंग करके, फिर वहाँ से दूसरे राज्य में भेजा जाता था बेचने का, ये सब कार्य चल रहे थे, ठीक है। तो वहाँ के लोगों ने ऑब्जर्व किया कि इस तरह का गलत काम हमारे जो जंगल है इधर जंगल के साथ हो रहा है। तो उसी लिए इन लोगों ने क्या किया, 1983 में appiko movement लॉन्च किया, ठीक है। तो ये सब सारा इनका बैकग्राउंड है appiko movement के बारे में, ठीक है। तो आप इधर पढ़ भी सकते हैं, english में दिया हुआ है। Karnataka, Uttara Kannada which forms the part of Western Ghat is also known as forest rich, ठीक है, हमने बात किया वो। The area has a rich forest wealth, तो हमने वो भी बात किए हैं। Typically micro climate for a cash crop such as black pepper, black pepper यानी काली मिर्च, एंड कार्डिमम मतलब इलायची। During the colonial rule the rich forest policies were exploited. Okay, the teak trees were felled to build ships and timbers and fuel woods were sent to the Mumbai. Okay, <coughs> sorry, after the independence the government also began the same thing. Okay, felling of trees for revenues and the forest department, which continued the colonial forest policy, converted the primary forest, uh, tropical forest to monoculture teak and eucalyptus plantations. Okay, so ये था बैकग्राउंड के बारे में, ठीक है। इसमें पढ़ने वाले हम लोग protest of the appiko movement के बारे में, ठीक है। ओके, तो क्या हुआ, ये ग्रुप ऑफ यूथ उधर आए, ठीक है, ग्रुप बनाया। वो विलेज कौन से थे, बले गाडे विलेज। ओके, तो ये सब जो यूथ्स थे वो प्रोटेस्ट निकाला, प्रोटेस्ट किए, और ये प्रोटेस्ट कहाँ गई, फॉरेस्ट, फॉरेस्ट ऑफिस, ठीक है। वहाँ इन लोग ऑफिशियल के पास गए और उन्होंने अपील किया वहाँ जा कर के, जो ये फॉरेस्ट की कटाई या क्लियरिंग हो रही है ये रोकना चाहिए, ये रोकना चाहिए। बट क्या हुआ, वहाँ के जो ऑफिसर्स थे उन्होंने अपील, अपील पीपल का वहाँ विलेजेस का था वो इग्नोर किया। ओके, इग्नोर किया। फिर क्या हुआ कि जो वहाँ के लोग थे, वहाँ उस गांव के लोग थे, तो उन लोगों ने इनविटेशन दिया किनको, सुंदरलाल एस एल बहुगुणा जी को। ओके, बहुगुणा जी को। ओके, तो फिर क्या बहुगुणा उधर आए, अपिको डिस-, अ, अपिको में आए और वहाँ शिमोगा डिस्ट्रिक्ट के appiko movement के लिए लॉन्च करने के लिए आए वो। और वहाँ उन्होंने क्या किया, पीपल को गैदर किया, जो भी उधर के आसपास के लोग थे, गांव वाले लोग थे, उनको गैदर किया और उनको कस्में दिलाया गया कि हमें झाड़ कटाई झाड़ की कटाई से बचाना है इस जंगल को, ठीक है। तो उन्होंने एक सुझाव दिया लोगों को कि अगर जब भी ऑफिसर्स या उधर के जो लोग आएँगे, कॉन्ट्रैक्टर्स आएँगे कटाई करने के लिए, तो हमें झाड़ को गले लगाना है। जैसा आप पीछे मेरे बैकग्राउंड के पीछे देख सकते हैं, जिस तरह से इन लोगों ने गले लगाया हुआ है वृक्षों को, तो उस तरह से हमें लिपट जाना है वृक्षों में, ठीक है। तो इस तरह का योजना सुंदरलाल बहुगुणा बहुगुणा जी ने बनाया था, ठीक है। तो in the year of September 1983 when the axeman came for felling the trees, जब भी एक्समैन मतलब वहाँ के जो कटाई करने वाले एक्समैन आए कटाई करने के लिए, तो वहाँ क्या, वहाँ सब लोग आते थे और झाड़ को, वृक्ष को गले लगाते थे। और अपीको मीन्स हगिंग, ठीक है, उसके लिए इसको appiko movement का नाम दिया गया, ठीक है। The protest continues for 38 days, कितना दिन? 38 डेज तक चला। After which the government finally withdraw the felling order. ये चलने के बाद आंदोलन 38 दिन चला। आखिरी में गवर्नमेंट वहाँ उस लॉ को और उस जगह, उस कटाई को, उस ऑर्डर को, फॉरेस्ट पॉलिसी को विड्रॉ किया गया, ठीक है। तो इस तरह से ये प्रोटेस्ट सक्सेसफुल हुआ। इसमें हम लोग पढ़ेंगे ऑब्जेक्टिव्स ऑफ appiko movement के बारे में। तो पहला उद्देश्य appiko movement का यही होता है प्रोटेक्टिंग दी एग्जिस्टिंग फॉरेस्ट, ठीक है। तो हमें जो भी है, जो फॉरेस्ट बचे हैं, जो फॉरेस्ट कवर बचे हुए हैं, उन्हें हमें पहला नंबर बचाना है, ठीक है। और सेकंड उद्देश्य ये था regeneration of trees in a denuded land, जहाँ मतलब क्या बोलते हैं, जहाँ बंजर जमीन है वहाँ हमें क्या झाड़ लगाना है, झाड़ कल्टीवेट करना है, वापस से उगाना है, ठीक है। जो तीसरा उद्देश्य था utilising forest wealth with a proper consideration, okay, जो फॉरेस्ट के धन है, ठीक है, तो उन्हें हमें एक प्रॉपर कंसिडरेशन के साथ यूटिलाइज करना है और कंजर्व करना है नेचुरल रिसोर्सेज का, जो भी उधर से मिनरल्स हमें मिलते हैं फॉरेस्ट से, चाहे ट्री हो, उधर के ट्रीज हो गए, जैसे कि और भी कुछ जो नेचुरल रिसोर्सेज मिल रहे हैं वहाँ से, तो हमें उन्हें संरक्षण करना है हमेशा के लिए, ठीक है। तो ये तीन मुख्य तीन मुख्य उद्देश्य appiko movement के थे, ठीक है ना। appiko movement के दो सिग्निफिकेंस या महत्व है। पहला ये है कि the movement created awareness among the villagers throughout the Western Ghats about the ecological dangers posed by the commercial commercials and the industries interest to their forest, which was the main source of substance. Okay, तो पहला नंबर ये है कि ये, ये आंदोलन, अप्पिको आंदोलन, जो वेस्टर्न घाट्स के लोग थे, विलेजर्स थे, उनको एक जागरूकता अभियान की तरह काम किया, ठीक है। उनको मालूम चला कि जो इंडस्ट्रियलिस्ट है, जो कॉमर्शियलाइजेशन फॉरेस्ट में हो रहे है, उसके कारण क्या हो रहा है, इकोलॉजिकल डेंजर्स क्रिएट हो रहा है, ठीक है ना। तो ये मेन महत्व था appiko movement का। और दूसरा महत्व ये था कि ये मूवमेंट ने गवर्नमेंट को फोर्स किया फॉरेस्ट पॉलिसी को चेंज करने के लिए, ठीक है ना। तो ये फॉरेस्ट पॉलिसी चेंज पूरा इंडिया में आया और फॉरे-, फॉरेस्ट को कटिंग या फेलिंग्स के ऊपर रोक लगाया गया। तो ये सबसे बड़ा महत्व हम लोग बोल सकते हैं इस appiko movement का, ठीक है। नर्मदा आंदोलन पढ़ाने से पहले मेरा एक प्रश्न है आप लोगों से कि अर्थ डे कब मनाया जाता है, इसका आप उत्तर कमेंट बॉक्स में आप मेंशन करके बता दीजिए मुझे, तो मैं वहाँ आप लोग को रिप्लाई करूँगा, ठीक है। तो अब हम देखने वाले हैं narmada bachao आंदोलन के बारे में, जो सन 1985 में, अ, जगह था गुजरात, महाराष्ट्र और एमपी राज्यों में आंदोलन बड़े स्तर पे पूरे देश में हुआ था, ठीक है। इनका जो मुख्य नेता, नेता थे वो थी, अ, मेधा पाटकर जी, फिर बाबा आमटे जी महाराष्ट्र से थे, मेधा पाटकर जी एमपी से थी, और आदिवासी, अ, लोग शामिल थे इस आंदोलन में, किसान थे, एनवायरमेंटलिस्ट थे और बहुत सारे ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट थे, एनजीओज शामिल थे इस आंदोलन में। ये बड़े स्तर में पूरे भारत में आंदोलन, अ, फैला, फैला और, अ, इस आंदोलन का सक्सेस भी मिला है लोगों को, ठीक है। तो ये आंदोलन बेसिकली ये मुख्य लक्ष्य था a social movement against the number of large dams being built across the Narmada rivers and the consequent damage to the environment. तो क्या हुआ था, गवर्नमेंट ने उस टाइम ये बोला था कि हम लोग नर्मदा रिवर के, अ, नर्मदा रिवर में बहुत सारे हम लोग डैम्स बनाने वाले हैं, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या होने वाला था कि वहाँ के जो एनवायरनमेंट को डैमेज, वहाँ के जंगलों को बहुत हानि पहुँचने वाला था। अगर बहुत सारे डैम, डैम्स बन, बनाए जाते नर्मदा रिवर पे तो बहुत सारे एनवायरमेंटल चेंजेस देखने को भी मिलते हैं और बहुत सारे एनवायरनमेंट को डैमेज और इकोलॉजिकल डिस, डिसबैलेंस होता था। तो उसके लिए देखते हुए बहुत सारे लोग एक्टिविस्ट हो गए, एनजीओज हो गए, खुद मेधा पाटकर जी, बाबा आमटे जी और आदिवासी, किसान, ये सब सब शामिल हुए आंदोलन में, narmada bachao आंदोलन में। और ये पूरे, अ, देश को मैसेज गया इन्वायरमेंट को लेकर के कि हमें एनवायरनमेंट का बहुत कंसर्न करना चाहिए क्योंकि ये हमारी सच्ची पूंजी होती है, ठीक है।
चलिए विद्यार्थीगण, इसमें हम लोग देखेंगे बैकग्राउंड्स ऑफ narmada bachao आंदोलन के बारे में। ओके, तो हम लोग इंडिया का मैप बना लेता हूँ मैं सबसे पहले, ठीक है। ये हो गया कश्मीर, ठीक है, दिस इज गुजरात, ठीक है। तो इस तरह से इंडिया का कुछ स्ट्रक्चर बनता है। Okay, this is part of Gujarat. Okay, here is MP and down below this is Maharashtra. Okay, so the Narmada start from, uh, Jabalpur district, it's goes in Maharashtra, Maharashtra से होते हुए गुजरात होते हुए वो अरब सागर में मिल जाती है नदी, ठीक है। तो क्या हुआ, उन्नीस सौ अस्सी के दशक में गवर्नमेंट ने बड़े स्तर पे एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया था, ठीक है। वो प्रोजेक्ट था थर्टी बड़े डैम्स बनाने का, थर्टी, थर्टी बिग डैम्स, ठीक है, on the rivers of Narmada. Okay, और three thousand, three thousand small dams बनाने थे, ट्रिब्यूटरीज, ट्रिब्यूटरीज ऑफ नर्मदा के, ठीक है। तो क्या हुआ, ठीक है, वो भी मध्य प्रदेश, एमपी, महाराष्ट्र और गुजरात में, गुजरात राज्य में, ठीक है। तो ये क्या हुआ कि नर्मदा आंदोलन शुरुआत ऐसे हुआ कि लोगों को पता चलने लगा कि सरकार ने एक बड़ा प्रोजेक्ट लॉन्च किया है और उस प्रोजेक्ट में क्या होने वाला है, थर्टी बड़े डैम्स बनने वाले हैं और तीन हज़ार छोटे-छोटे डैम्स बने, वो भी ट्रिब्यूटरीज ऑफ नर्मदा और नर्मदा रिवर पे, ठीक है। तो ये प्रोजेक्ट लोगों को पता चला, ठीक है। तो वहाँ बेसिकली एक्टिविस्ट थे, अ, सोशल एक्टिविस्ट अपने पाटकर जी, मेधा पाटकर जी, उसके बाद, अ, बहुत सारे आंदोलनकारी जुड़ते गए और, अ, इस, और बाबा आमटे जी महाराष्ट्र से थे। तो इन लोगों ने आंदोलन कैरी आउट किया कि अगर तीन हज़ार या तीस बड़े डैम बनते हैं नर्मदा रिवर पे तो ये इकोलॉजिकल बैलेंस डिस्टर्ब करने वाली है, ठीक है, इकोलॉजिकल बैलेंस डिस्टर्ब करने वाली है। तो इसकी वजह से क्या हुआ, इन लोगों ने क्या लोगों को इकट्ठा किया और लोगों को बताया कि अगर इस तरह का प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ देश में और नर्मदा नद-, नदी पे बहुत सारे डैम बने लगे तो ये हमारे इन्वायरमेंट को बहुत डिस्टर्ब करने वाले हैं। तो उसके लिए they started voluntary organisation, uh, voluntary organisation began to Movement opposing the construction of Sardar Sarovar project. ठीक है, तो ये प्रोजेक्ट का नाम दिया गया था सरदार सरोवर प्रोजेक्ट। ठीक है, one of the biggest project plan in that area. उस टाइम का बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था जो कि प्लान किया गया था महाराष्ट्र, एमपी और गुजरात के लिए। ठीक है, तो यह आंदोलन के बारे में और पढ़ते हम लोग विस्तार से जानते हैं आगे के वीडियोस में। ठीक है, फिर से मैं आपको समझा देना चाहता हूँ, ये 1980 के टाइम का था जी गवर्नमेंट ने सरदार सरोवर प्रोजेक्ट नाम का बहुत बड़ा प्रोजेक्ट नर्मदा रिवर पे लॉन्च किया था। इसमें 30 बड़े डैम बनने थे, 3000 छोटे छोटे डैम्स बनने थे इनके नर्मदा के ट्रिब्यूटरीज पे। ठीक है, तो इसको अपोज करने के लिए narmada bachao आंदोलन का लॉन्च किया गया। ठीक है विद्यार्थीगण, हम लोग देखने वाले हैं सरदार सरोवर प्रोजेक्ट के बारे में। जो आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं ये इमेज, ये है Sardar Sarovar dam build in Navgaon. ठीक है, तो ये डैम का बेसिकली ये काम है, ये एक मल्टीपर्पज़ डैम है। इधर से ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई किया जाता है, इलेक्ट्रिसिटी का जनरेशन होता है और इसके पास में ही स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है, तो वहाँ एक टूरिस्ट अट्रैक्शन सेंटर भी है। ठीक है, तो लगभग 245 villages and two and half lakh of people get this water every day. और जहाँ सूखा है अगर, तो उस जगह पे भी इस डैम से पानी सप्लाई किया जाता है। तो ये बहुत बड़ा डैम है देश, पूरे दुनिया का, ये सेकेंड लार्जेस्ट डैम बिल्ड किया गया है कंक्रीट सीमेंट का। ठीक है, और इसका कंप्लीशन लगभग 2070 के 17 में हुआ। तो ये बोल सकते हैं देश के लिए गर्व की बात है जो कि इतना बड़ा डैम बना हमारे देश में। ठीक है, तो और ये बहुत सारे लोगों का लाइफ लाइन है ये डैम। ठीक है, अब हम देखेंगे protest of the Narmada Bachao आंदोलन के बारे में। तो सबसे पहला उन लोग का प्रोटेस्ट इसको लेकर के हुआ डिस्प्लेसमेंट रिस्क और सेटलमेंट प्रोविजन के बारे में। अगर उधर डैम बनती है तो वहाँ डिस्प्लेसमेंट रिस्क आएगा और वापस से जो लोग उधर से हटाए जाएंगे डैम बनाने के लिए, तो वो भी एक मेन इश्यूज थे। सेकंड इश्यूज ये थे environmental impact and sustainability issue. Dam बनते हैं तो इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट तो होगा ही होगा, ये सेकंड इश्यूज थे। थर्ड इश्यूज इसके लिए थे कि financial implication of the project, तो फिनेंशियल इश्यूज भी क्रिएट होने वाले प्रोजेक्ट को लेकर के, क्योंकि उधर थर्टी डैम्स बनने वाले थे और तीन हज़ार छोटे छोटे डैम्स बनने वाले थे, तो इसके अंदर फिनेंशियल इश्यूज भी आने थे। और फोर्थ ये थे forceful evictions and violations of civil liberties, तो वहाँ ज़बरदस्ती किया जाता है लोगों को निष्कासित और, और आम जनताओं का जो लिबर्टीज़ है या वो वायलेट होता, वहाँ का नागरिक की स्वतंत्रता वायलेट होते वहाँ। ठीक है, और जो पांचवा issues pertaining to river valley planning, तो वहाँ रिवर वैली प्लानिंग्स बरोबर तरह से नहीं हो रहा था। द मूवमेंट यूज वेरियस, तो वहाँ जो आंदोलन हुआ वो बहुत प्रकार के टूल्स का इस्तेमाल किया गया प्रोटेस्ट में, सच एज सत्याग्रह किया गया, जल सम जन जल संपरण दिस इज, ये देख सकते हैं आप, जल सम-, संपरण था, फिर रास्ता रोको, ठीक है, उसके बाद गांव बंद, डेमोन्स्ट्रेशन ऑफ रैलीज, बहुत जगह पे रैलीज किए गए, भूख हड़ताल किए गए और ब्लॉकेड ऑफ द प्रोजेक्ट, ठीक है। तो आप इस तरह से आंदोलन देख सकते हैं कैसे जल में लोग खड़े हैं, बहुत दिन तक सत्याग्रह रखा गया लोगों के बीच में। ये आप देख रहे हैं मेधा पाटकर जी सत्याग्रह कर रही हैं पानी में, अ, जा करके जल समर्पण करके, ठीक है। बहुत जगह पे, अ, रास्ता रोको आंदोलन किया गया, गांव-गांव में गांव को बंद किया गया, बहुत जगह बैनर्स रैली निकाली गई, बहुत जगह भूख हड़ताल रखा गया, है ना। तो इस तरह से आंदोलन को फैलाया गया पूरे, अ, खास करके महाराष्ट्र में, एमपी में और गुजरात में बड़े स्तर पे, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं narmada bachao आंदोलन के कुछ इमेजेस मैंने डाला हूँ, तो ये आप देख सकते हैं किस तरह से आंदोलन हो रहा है। लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया इस आंदोलन में, आ, जो कि लोकल लोग हो या बहुत सारे एक्टिविस्ट हो, एनजीओज हो, तो इन सब लोगों ने, अ, इसमें पार्ट लिया। खास करके महिलाएं आप देख सकते हैं, अ, जब से चिपको आंदोलन शुरुआत हुआ तब तक, अ, म, बहुत महिलाओं का सहयोग मिला है इस सब, अ, खास करके नेचुरल रिसोर्स को बचाने को लेकर के महिलाओं ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है आंदोलनों में, और उसके वजह से बहुत जो आंदोलन हुए हैं नेचुरल रिसोर्सेज को बचाने के लिए बहुत हद तक सक्सेस हुआ है। जैसा कि उसमें से एक नर्मदा आंदोलन भी है जो कि सक्सेसफुल हुआ है। अ, तो देख सकते हैं इस तरह से महिलाओं खड़े हैं नदियों में और आंदोलन कर रहे हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं हम लोग government response on the Narmada Bachao Andolan, ठीक है। तो इन द ईयर 1985 में आंदोलन चालू हुआ, narmada bachao आंदोलन। तो ये आंदोलन पूरे महाराष्ट्र, गुजरात और एमपी में बड़े स्तर पे हुआ। तो ये पूरा बहुत बड़ा आंदोलन था ये, और ये आंदोलन को देखते हुए, अ, कोर्ट, कोर्ट ने क्या किया, ये इस, अ, कंस्ट्रक्शन ऑफ डैम, जो भी डैम्स बनने थे उसके ऊपर रोक लगा दिया गया, ठीक है। तो अब इसमें देखते हैं, the protest demanded reduction of the heights of the dam, ठीक है, ये वाला point, which has has stalled project for over 3 decades. The NDA government in the June 2014 gave the final clearance on the dam. Okay, तो ये 3 दशक तक ये प्रोजेक्ट स्टॉल्ड कर दिया गया, रोक लगा दिया गया इस प्रोजेक्ट पे, ठीक है। और फाइनली जब एनडीए गवर्नमेंट फॉर्म्ड हुआ इन दी जून 2040, इस डैम को फाइनल क्लियरेंस दे दिया गया। और फाइनली इनॉग्रेट कब हुआ, सेवेंटीथ सितंबर 2000 सेवनटीन्थ को ये इनॉग्रेट हुआ और ये डैम यूज़ के लिए ओपन हो गया, ठीक है। ये था गवर्नमेंट रिस्पॉन्स। अब देखते हैं हम लोग significance of the narmada bachao आंदोलन के बारे में, ठीक है। तो दो महत्व इधर देखने को मिलता है। तो पहला महत्व ये है, the movement through its efforts brought larger issues such as efficacy of the model of development and the public interest on the public forum. मतलब जो ये मूवमेंट सबसे बड़े इश्यूज पे फोकस करता है वो है कि प्रभाव डालता है कि जो भी model of development government propose करती है वो पब्लिक के इंटरेस्ट में होनी चाहिए और पब्लिक के लिए ही होने चाहिए, ठीक है। और दूसरा ये है, जो ये जर्नी है, ये जो सफ़र रहा है मूवमेंट का, ये दर्शाता है कि ग्रेजुअल प्रोसेस ऑफ डिसजंक्शन दो अलग ही रहा है पॉलिटिकल पार्टीज और सोशल मूवमेंट इन इंडिया में, ठीक है। तो ये थे दो महत्व की बातें जो कि narmada bachao आंदोलन से देखने को मिलता है। आज के एजेंडा का ये आखिरी आंदोलन है save aarey मूवमेंट का, जो कि सन 2014 में ये शुरुआत हुआ है आंदोलन का, और जगह है मुंबई अरे, ठीक है। और जो लीडर्स थे इधर एनजीओज हैं और लोकल आदिवासी लीडर्स है, उधर के लोकल लीडर्स है, और जो कि ये मूवमेंट लीड कर रहे हैं। इनका मेन एम है to save the Aarey forest from the deforestation, okay. तो ये है save Aarey movement. What is Aarey? तो अरे एक जगह है मुंबई के गोरेगांव जगह पे, और ये इसमें क्या बहुत सारे ये फॉरेस्ट एरिया है पूरा। बेसिकली यहाँ आदिवासी फैमिली रहते हैं और पूरा हिली रीजन है, ग्रास, ग्रासलैंड्स है, रॉक माउंटेन्स और हिल्स हैं, टॉल ट्रीज हैं जो कि बहुत पुराने हैं। यहाँ 1951 में अरे मिल्क डेयरी स्टैब्लिश किया गया था, ठीक है। तब से यहाँ अरे डेयरी से बहुत फेमस है मुंबई में, और अरे एक लंक ऑफ मुंबई बोल भी सकते हैं, ठीक है। तो धीरे-धीरे क्या हुआ, इन लोग के एन जी एस ट्रेनिंग सेंटर बने अरे में, तो वहाँ आदिवासी से कुछ ज़मीन चले गए, और फिल्म सिटी उधर है, और बहुत सारे हाउसिंग कॉम्प्लेक्स बन गए। तो ये सब के कारण क्या हुआ, उधर डिफॉरेस्टेशन हुए, बहुत सारे झाड़ कटाई ऑलरेडी हो चुके हैं। तो अभी क्या हो रहा है कि एक नया प्रोजेक्ट आ रहा है उधर, आ, श-, आ, क्या बोलते हैं, कार शेड आ रहा है जो कि मेट्रो 3 के लिए बन रहा है, ठीक है। तो इसके लेकर के ये मूवमेंट, अ, पूरे मुंबई में हो रहा है कि ताकि वहाँ डिफॉरेस्टेशन और ना हो, क्योंकि यही आखिरी, अ, जंगल बचा हुआ है मुंबई का, जो कि संजय गांधी नेशनल पार्क का हिस्सा है। तो उसके लिए लोग ये आंदोलन कर रहे हैं, ठीक है।
Protest to save the Aarey colony, ठीक है। तो मैनी एनजीओज और मैनी आदिवासी लोकल पीपल्स और उधर के लीडर्स, तो कॉमन सिटीजन, स्टूडेंट्स, इन्वायरमेंटलिस्ट, मतलब बढ़ चढ़ के इन लोग हिस्सा ले रहे हैं ताकि प्रोटेस्ट कर रहे हैं ताकि अरे को बचाया जाए और वहाँ से प्रोजेक्ट कहीं और शिफ्ट किया जाए। School students and college students had participated in this protest to raise their voice to protect the environment and to protect the trees and fellings over there, ठीक है। So actors and some politicians has also supported this movement in the Mumbai. So so ये प्रोटेस्ट अभी भी चल रहा है, ऑनगोइंग प्रोटेस्ट है, अभी भी कुछ सेटलमेंट हुआ नहीं है इस प्रोटेस्ट को लेकर के। और ये बॉम्बे हाई कोर्ट में इसको बहुत सारे पिटिशंस फाइल किए गए हैं कि इस प्रोजेक्ट, इस जगह पे जो शेड्स, कार शेड्स आने वाले हैं उन्हें कहीं और शिफ्ट किया जाए। तो बट बट ये ऑनगोइंग मूवमेंट चल रहा है उस जगह पे। धन्यवाद मेरे विद्यार्थीगण, होप आपको मज़ा आया हो मेरा वीडियो देख करके। और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए मस्त रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।